दोस्तों, अगर आप भी आपका loan का ईएमआई नहीं भर पा रहे हो तो आपका एक गलती आपको सीधे जेल के पीछे कर सकता है। और वो क्या गलती है जो कि आपको नहीं करना है, आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक जो है रियल इंसिडेंट हुआ है जिसका स्नैपशॉट मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, जहाँ पे सीबीआई के द्वारा एफआईआर फाइल किया गया है जिसने loan लिया था। और दोस्तों क्यों फाइल किया गया है, उन्होंने क्या गलती किया था और ये आपके लिए क्या लर्निंग है, वो सारे इस वीडियो में मैं डिटेल्स में बताऊंगा, जिससे आपको भी नॉलेज हो जाए और इन फ्यूचर आप भी वो सेम गलती ना करें। सो दोस्तों मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know. Video में आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल में अगर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही साथ वीडियो का कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो लाइक बटन को जरूर प्रेस करिएगा। दोस्तों हम सभी को पता है अगर आप कोई loan लेते हो और loan डिफ़ॉल्ट कर जाते हो तो वहाँ पे आपका कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं होता अनटिल एंड अनलेस आपने कोई फ्रॉड किया या फिर कोई चेक वगैरह बाउंस हुआ है। बाकी आपका कोर्ट जो है डिसाइड करता है कि आप विलफुल डिफ़ॉल्टर हो कि नहीं हो, वो बात अलग है। लेकिन आपको सिविल प्रोसीडिंग के थ्रू आपका जो है केस आगे फाइल होता है अगर बैंक आपके खिलाफ कोई भी शिकायत या फिर केस फाइल करता है तो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक इशू हुआ है, जहाँ पे एक भुवनेश्वर में एक ज्वेलरी है शॉप है, उन्होंने एक्चुअली 2013 में एक बैंक था जिसका नाम पहले था इलाहाबाद बैंक, अभी इंडियन बैंक से जाना जाता है, वहाँ पे 2013 में 6 करोड़ का loan लिया था। अब ये जो 6 करोड़ का loan था, इन्होंने ये सिक्योर loan लिया था। सिक्योरिटी loan में आपको ही पता है कि loan लेते वक्त आपको एज ए सिक्योरिटी कोई डॉक्यूमेंट्स या फिर कुछ प्रॉपर्टी का पेपर वगैरह आपको गिरवी रखना पड़ता है। तो यहाँ पे जो है इन्होंने एक प्रॉपर्टी का पेपर जो है दे के ये loan लिया था। लेकिन दोस्तों जब ये loan ये लोग चुकता नहीं कर पाए, फेल्ड हो गया, तो बैंक ने जब जांच किया तो पता चला जो पेपर इन्होंने दिया था वो पेपर था जालसाज। तो जिसके चलते ये केस जो है पहुंच गए सीबीआई के पास और सीबीआई और दोस्तों सीबीआई के टीम ने इसके ऊपर पूरा छानबीन करने के बाद फ्रॉड केस के तहत इनके ऊपर एफआईआर दर्ज कराया है। सो दोस्तों ये एक बहुत बड़ा सीख है, यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट भी दिखा रहा हूँ और इसका लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो आपसे विनती है, अगर कहीं से भी आप loan लेते हो, चाहे कोई एनबीएफसी हो, चाहे एप्लीकेशन से हो, चाहे कोई बैंक से हो, जो भी आप डॉक्यूमेंट्स दे रहे हो, चाहे वो केवाईसी का हो, चाहे इनकम प्रूफ का हो, चाहे आपका एड्रेस प्रूफ हो, चाहे आइडेंटिटी प्रूफ हो, कोई भी जालसाजी या फिर एडिट करके या फिर उसको टेम्परिंग करके कोई गलत या फिर मिस इन्फॉर्मेशन मत दीजिए। क्योंकि देखिए बैंक के पास आपके खिलाफ डायरेक्ट कंप्लेन या फिर एफआईआर रजिस्टर करने का जो है कोई भी सुविधा नहीं रहता। अगर आपने ऐसा कुछ गलती किया है तो, मतलब अगर आपने कोई इनकम प्रूफ के साथ छेड़छाड़ करके गलत दिखा के आपने loan पास कराया है या फिर कोई गलत एड्रेस प्रूफ या फिर आइडेंटिटी प्रूफ देने के बाद आपने loan पास कराया है, तो बैंक के पास एक हथियार रहता है, कभी भी अगर ऑडिट में पकड़ जाए तो सीधा सीधा आपके खिलाफ वो लोग क्रिमिनल प्रोसीडिंग के तहत एफआईआर वगैरह जो है कर सकता है। मैं दोस्तों जरूर सावधान रहिए, जब भी loan ले आपका डॉक्यूमेंट्स में कोई छेड़छाड़ ना करे। बस इस वीडियो के माध्यम से आपको यही बताना था। I hope दोस्तों आपको जानकारी अच्छा लगा होगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।